आज तो बद सल्मान और उनके फैंस का दिन है क्योंकि आज दबंग्ट्री का ट्रेलर जो रिलीज होने वाला है ऐसे मिनासे फैंस को सल्मान की दो अफ्तारों से मिलने का मौका मिलेगा बलकि ट्रेलर को और ज्यादा ट्विस्टी और एक्साइटिंग बनाएंगे फिल्म के चार नए कलाकार जिनको देखने के लिए फैंस जादा उतावले होते नजर आ रहे हैं तो चलिए बिढ़ा देर किये आपको जल्डी जल्डी बता देते हैं आने वाले ट्रेलर में होंगे वो नए और कहानी में ट्विस्ट लाने वाले कौन से चेहरे ट्रेलर में जिसको देखने के लिए सभी की आँखे बेकरार है वो है इस फिल्म से बॉलिवूर्ड में कदम रखने जा रही साइम मनजे कर की जो बनेंगी सलमान का पहला पहला प्यार जी हाँ, जैसा कि सभी जानते हैं कि साई को सलमान की जिंदगी के पहले पन्नों में दिखाया जाएगा और सभी ये जानना चाहते हैं कि साई किस थरा फिल्म में अपने रोल को पोट्रेट करेंगी और इसके हलकी फुलकी जलक आज आपको ट्रेलर में देखने को मिल ही जाएगी हीरो और उनकी महबूबा के साथ दबंग की ट्रेलर में जो देखने लाइक कारेक्टर होने वाला है वो है साउत के सूपर स्टार किछा सुधीब का जिनका राउडी और जान लेवा दुश्मनी वाला अंदास आपको आज ट्रेलर में जरूर देखने को मिलेगा साथ ही साथ हो सकता है कि फिल्म की ही तरा ट्रेलर में भी इन दोरों की इंटेंस आक्शन सील्स की कुछ जलक्या दिखाई जै जिससे देखने वालों की निगाहें सिर्फ दबंग 3 के ट्रेलर पर टिक जाए अभी तक आपने जब जब दबंग मूवी या फिर उसकी ट्रेलर देखे हैं तो सभी में सल्मान सुनाक्शी के साथ लेट आक्टर विनोद खना भी नजर आए है ऐसे में इस तीसरे किश्ट में उनका ना होना और उनकी जगह उनके भाई प्रमोद खना को विनोद खना बने देखने के लिए भी लोग काफी एक्साइटिंग और क्रियोसिटी से भरे हुए है क्योंकि दोनों भाई का नाख नक्शा एक दूसरे से थोड़ा लग है ऐसे में ट्रेलर में यकीनन ये देखने में मज़ा आएगा कि किस तरह मेकर्स ने प्रमोद को विनोद खना बनाया है और क्या वाकी में वो स्क्रीन पर विनोद खना जैसे ही लग रहे है और फाइनली इन सबके बार ट्रेलर में जो आग लगाएगा वो होगा सल्मान का पैपी आइटम जांस नमबर मुना बदना जिसके एक जलक पाने के लिए फैंस से लेकर मीजिया तक बेकरार है बता देए कि सल्मान के साथ इस गारे पर छुमके लगातिया आपको दिखेंगी एक्टरस वरिना हुसेट जिन में उनके जल्वे कितने कातिलाना होंगे ये देखने के लिए सब ही बेताब है फिर ट्रेलर में यकीनन अगर हमारी कही गई सारी बाते हुई तो कसम से सल्मान और उनके फैंस की तो लॉट्री ही लग जाने वाली है